अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ मटन फ्राइड चाप। एक लीटर मैंने इसके लिए पानी लिया है, चार पाँच लौंगी, चार पाँच काली मिर्चें और चार ही मैंने इलायची ली है इसमें और टू टीस्पून मैं इसमें डालूँगी अदरक लहसुन। बॉईल होने दूँगी मैं इसको। वन टेबल स्पून मैंने इसमें सिरका डाला है और वन टेबल स्पून ही इसमें मैंने सोया सॉस ऐड किया है। नमक हस्ब ज़ायक़ा मैंने वन टेबल स्पून लिया है। हाफ़ टी स्पून मैं इसमें लाल मिर्च ऐड करूँगी। ये वन के जी मैंने muttonchops लिए हैं, इसको साफ़ सुथरा करके धो के ड्राई कर लिया है। कटिंग आप देख सकते हैं इसकी। अब पानी में उबाल आ चुका है और मैं सारी muttonchops में डाल दूँगी। अगर आप पहले डाल देंगे तो जूसी नहीं बनेंगी, उबाल आने के बाद आप इसमें ऐड करेंगे तो आपकी muttonchops जूसी बनेंगी। इसको हमने गलने तक पकाना है, जब तक इसका पानी ड्राई नहीं हो जाता जब तक हमने इसको पकाना है। उबाल आने के बाद इसको ऊपर नीचे करने के बाद मैं इसमें ढक्कन लगा के पकाऊंगी। तकरीबन इसका कुकिंग टाइम 45 मिनट्स होता है। मीडियम टू लो फ्लेम पे पकेगा ये। और अब इस स्टेज पे मैं इसका पानी ड्राई कर लूँगी। ज़्यादा नहीं पकाइएगा आप, नहीं तो muttonchops आपकी टूट जाएंगी। ये देखिए इसका पानी ड्राई हो चुका है। अब मैं इसको सेपरेट कर लूँगी। एक प्लेट में निकाल लेंगे सारी, एहतियात से निकालेंगे। चॉप्स आपकी बिल्कुल भी टूटनी नहीं चाहिए ताकि इसकी शेप बरकरार रहे। सारी चॉप्स निकालने के बाद थोड़ा सा इसको हम ठंडा होने देंगे। वन बाय वन सारी मैंने चॉप्स अलग कर ली हैं। और आपका जो ये मसाला बचा है इसमें आप राइस बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं, इसी के साथ सर्व कर सकते हैं। मैं अक्सर बनाती हूँ, कभी आपको दिखाऊंगी मैं इसकी रेसिपी। अब ये तमाम जब हमारे सेपरेट हो गई हैं तो हम एक कोटिंग करेंगे इस पर। और कोटिंग करने के लिए मुझे चाहिए डेढ़ कप मैंने इसमें मैदा लिया है, हाफ़ टी स्पून लहसुन पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून मैंने नमक लिया है। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक। ये सारी चीज़ें मैदे में मिला लेंगे और सारी चॉप्स को वन बाय वन इसमें हम कोट करेंगे। रेसिपी को बिल्कुल फॉलो कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनती हैं ये, आपके घर वालों को ज़रूर पसंद आएंगी।
तमाम चॉप्स इस तरीके से आप इसमें कोट करके और रख सकते हैं। आप इस स्टेज पे चाहें तो इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं हाफ़ एन आवर के लिए। इससे भी बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। मुकम्मल कोट होने चाहिए आपके हर चाप। तमाम को वन बाय वन कर लेंगे हम। दावतों के लिए बेहतरीन रेसिपी होती है ये, बहुत जल्दी भी बन जाते हैं। आप इसको पहले से बना के रख सकते हैं। जस्ट फ्राई करना होता है मेहमान आने के बाद। ये मैंने फ्रिज में रख दिए थे हाफ़ एन आवर के लिए। अब मैंने दो अंडे लिए हैं, मैं उसको फेंट लूँगी। आपको जितने अंडे चाहिए आप उतने लेके फेंट सकते हैं। अब इस तरीके से अंडे में डिप करके मैं इसको डीप फ्राई कर लूँगी। शैलो फ्राई नहीं होंगे, ये डीप फ्राई होंगे। तेल के आप देख लीजिए, ज़्यादा गर्म है ना ज़्यादा ठंडा है, मीडियम है ऑयल बिल्कुल, क्योंकि पके हुए हैं, जस्ट हमको इसमें कलर देना है। अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो पलट देंगे इसको हम। एक तरफ से जब फ्राई हो जाएंगे तो ये मैंने इसको पलट दिया है। परफेक्ट कलर है ये। इसी तरीके से हम सारी चापें फ्राई कर लेंगे। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा।